हेलो दोस्तों, आज हम संविधान सभा और संविधान निर्माण, संविधान का निर्माण के बारे में चर्चा करेंगे। भारत के लिए एक सं, एक संविधान बनाने के लिए संविधान सभा का गठन किया गया। भारत के संविधान का मसौदा संविधान सभा उन्नीस सौ छियालीस के कैबिनेट मिशन प्लान के तहत स्थापित द्वारा वर्ष उन्नीस सौ छियालीस से उनचास के बीच तैयार किया गया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इस सभा के अध्यक्ष के रूप में अपनी सेवाएँ दी। संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। संविधान सभा में टोटल सदस्यों की संख्या तीन सौ नवासी थी, लेकिन पाकिस्तान के अलग हो जाने के बाद नब्बे सदस्य उधर चले गए और भारतीय संविधान सभा में कुल सदस्यों की संख्या दो सौ निन्यानवे रह गई, जिसमें पंद्रह महिलाएँ शामिल थीं। पूरी संविधान सभा ने दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन काम करके संविधान सभा का मसौदा तैयार किया। संविधान सभा के सदस्य दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस और नवंबर उन्नीस सौ उनचास के बीच ग्यारह सत्रों में मिले। कुल सत्र ग्यारह हुए संविधान सभा के। उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा द्वारा संविधान का मसौदा तैयार करने के लिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में एक ड्राफ्टिंग कमेटी का गठन किया गया, मसौदा समिति का गठन किया। भारतीय संविधान भारतीय संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकार किया गया और यह 26 जनवरी 1950 से प्रभावी हुआ, क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान बनकर तैयार हुआ। इस 26 जनवरी 1950 से संविधान सभा का अस्तित्व समाप्त हो गया और यह दस्तावेज उन्नीस सौ बावन में जब तक नई संसद का गठन नहीं हो गया, भारत का अंतरिम संविधान बन गया। क्योंकि तब तक संसद का गठन नहीं हुआ था तो संविधान सभा ही भारतीय संसद के रूप में कार्य कर रही थी और उसी में से कुछ मंत्री पर मंत्रिमंडल का, मंत्री परिषद का गठन किया गया था। किया गया था। भारत का अंतरिम संविधान बन गया। संविधान के मसौदे पर विचार करते हुए कुल प्रस्तावित सात हज़ार छः सौ पैंतीस संशोधनों में से दो हज़ार चार सौ तिहत्तर संशोधनों का चर्चा के बाद निराकरण किया गया। संविधान सभा के कुल दो सौ निन्यानवे सदस्यों में से दो सौ चौरासी सदस्यों ने संविधान की मूल प्रति पर हस्ताक्षर किए।
संविधान सभा ने संविधान निर्माण के अंतर्गत विभिन्न कार्यों को निपटाने के लिए कुल तेरह समितियों का गठन किया। इनमें से आठ प्रमुख समितियाँ थीं और अन्य गौण समितियाँ थीं। संविधान सभा की आठ प्रमुख समितियों में ड्राफ्टिंग कमेटी, केंद्रीय शक्ति समिति, केंद्रीय संविधान समिति, प्रांतीय संविधान समिति, मौलिक अधिकार, अल्पसंख्यकों और जनजातीय तथा अपवर्जित क्षेत्रों पर समिति, सलाहकार समिति, प्रक्रिया नियम समिति और संचालन समिति प्रमुख थी। संविधान सभा का गठन और प्रमुख सदस्य। संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन की सिफारिशों के अनुसार प्रांतीय असेंबलियों द्वारा अप्रत्यक्ष चुनाव के माध्यम से एकल संक्रमणीय मत पद्धति के आधार पर किया गया, आधार पर किया गया जो दो सौ उनतीस प्रांतों और सत्तर राज्यों का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। इनमें महत्वपूर्ण सदस्य इस प्रकार थे, जो आप देख सकते हैं। संविधान सभा ने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज तथा 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान एवं राष्ट्रगीत को अंगीकार किया। आधुनिक भारतीय कला के प्रख्यात व्यक्तित्व श्री नंदलाल बसु या नंदलाल बोस ने संविधान के प्रत्येक पृष्ठ के मार्जिन का रूपांकन किया और उन्हें कलात्मक चित्रों के साथ सुशोभित किया। कैलीग्राफी कला में निष्णात श्री प्रेम बिहारी नारायण रायजादा ने स्वयं पूरे संविधान को लिखा। इस कार्य को पूरा करने में छः महीने का समय लगा और उन्होंने इस कार्य के लिए कोई पारिश्रमिक नहीं लिया। संविधान संविधान के बारे में ये कहा जाता है कि संविधान वकीलों का दस्तावेज़ है और वकीलों का स्वर्ग है। लेकिन इस बात को नकारते हुए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा, संविधान अधिवक्ताओं का दस्तावेज़ मात्र नहीं है, यह जीवन का माध्यम है और इसकी आत्मा सदैव युग की आत्मा है। इस प्रकार भारतीय संविधान को 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। Thank you.